कि एक ऐसी तीन संख्याय लिखिए जिनके दसमलों परसार अनौसानी अनावर्ती हों ऐसी तीन संख्याय लिखिए जिनके दसमलों परसार मतलब आपको थ्री नंबर ऐसे लिखना है जिनके decimal expansion non-terminating and non-repeating हो non-terminating and non-repeating का बच्चा जो इंगलीस है बड़ी खतरनाक है पता है कैसे है इसकी इंगलीस non-terminating and non-repeating की जो हिंदी है हिंदी इसकी है अनौसानी अनावर्ती तो समझो यहां पर जैसे कोई भी नंबर को अगर हम भाग देते हैं उसमें से मैं तीनों लिख दे रहा हूं आप दिमाग लगा लो एक अंडरूट दो हो जाएगा एक अंडरूट तीन हो जाएगा और एक और का हो जाएगा भाई पाई कमान भी वैसे होता है इनका जो दसंबलों पर सार है आप करोगे तो वो तो सांत नहीं आएंगे कुछ समझ पा रहे हो कि नहीं अभी मैं सुरू नहीं कर रहा हूं पढ़ाने अभी तो तुम हंड्रेट पूरा करोगे तब मैं सुरू करूंगा अभी तो मैं आपको एक डेमो दिखा रहा हूं ट्रेलर है अभी ये मूवी तो मां की ही है चलो कुष्चन सभी पढ़ लिए किताब लिए हो पहले ये बताओ गुड़ इबनिंग अरबिंद जी गुड़ इबनिंग टीपी गुड़ इबनिंग इसमिर्थी पिद्यारती गुड़ इबनिंग मिस्टर निकुल वही गुड़ इबनिंग जैसरी सब को गुड़ इबनिंग पुलविंदर कौर कुछे कुछ नहीं सुन रहा है क्या बाकि सब को सुन रहा है सब को सुन रहा है तो सबी बच्चे जल्दी से फटा फट सेयर कर दो भाई 100 पूरा करो इसके बाद हम लोग शुरू करते हैं स्टार्टिंग में हम लोग इसलिए बेट करते हैं पांच-दस मिनट की बच्चे आप लोग सेयर करते हो बच्चे आते हैं 100 प्लस हो जाते हैं तो फिर हम लोग पढ़ते हैं कब तक मैं कुश्चन लिख देता हूं जब तक बच्चे आए ऐसी तीन संख्याय लिखिए जिनके दस हमलों परसार थोड़ा सा इंतजार कर लो आप लोग बच्चे आने दो पहले दो मिनट इंतजार कर लो बस और इंतजार में करो शेयर करो आप लोग जिससे बच्चे जूड़े नहीं तो इंतजार है करते रहोगे आपके पास अगर एक दू तीन मुबाईल है न तो सम्में चला लो जिनके दस हमलों परसार जिनके दस हमलों उतर देख रहा है देख रहा है तो कहा है मौका छोड़े हैं दस हमलों परसार अनौसानी अनावर्ती हूँ अनौसानी अनावर्ती हूँ देखिए अब मुझे लगता है कि बच्चे आ गए हैं अभी कुछ और बच्चे हैं रिया पटेल कमेंट आ रहा तुमारा ठीक है सुर्जीत कुमार सबका कमेंट आ रहा है भया सभी बच्चे अपने वाट्साप स्टेटस में कलास की लिंक को लगा दीजिए जैसे तुम प्यार महबत वाले नगमें लगाते हो ना वसे इसको भी लगा दो कुछ बच्चों को फायदा हो जाएगा बहला हो जाएगा किसी का चलो पिनाक्षी साहो गुड इबनिंग सिब्यान्स राजपूत जी गुड इबनिंग अब फटाफट सेयर करो तुरन दबाके सेयर करो 100 पूरा करो और स्टार्ट करो स्टार्ट करो नहीं करो नहीं एक लप ओटा मार रहेंगे जान लो सेयर नहीं करते हो बस यह कहते हो इस्टार्ट करो इस्टार्ट करो जिससे लग रहा है कोई मतलब बिजलिक मसीन है कि बटन दबाए तो बस सुरू हो जाए पहले 100 बच्चे तो पूरा करो ना आब थोड़े से और बच्चे हैं जो बच्चे नहीं सेयर की है फटा फट सेयर कर दें सेशन को लाइक करते हुए को सब्सक्राइब शुरू करें अब थोड़ा स्थलू लगी है कर भासर दे न बाहतर Googleहमारे माननियीश पर्दान यस देते पिछले साथ साल से दे रहें हम थोड़ी भासर देने वाले चलो तो भाईयों और बेहनों कहके हम नहीं बोलने वाले हैं समझ रहो ना जो बच्चे सेर करने गए हैं वो आई रहे होंगे जैसे आएंगे वैसे पूरा हो जाएगी संख्या मुझे पता है तुबं कमेंट आरा बच्चा गभी राज बोलना यं सीदी पे पढ़ा हो अच्छा लगता बेटा अच्छा तो बहुत कुछ लगता जिन्दगी में जो अच्छा लगता जरूरी नहीं हो हमारे लिए अच्छा ही हो इसलिए जो अच्छा लागए उससे दूर रहो हम इंतजार कर रहें किसी के आने का कि हंड्रेड लाइब हो जाए तो शुरू करें अगर तुम्हें पढ़ना है तो फटा फट सेर कर दो हाँ फटा फट सेर कर दो हम इंतजार कर रहें किसी के आने का कि हंड्रेड लाइब हो जाए तो शुरू करें जल्दी से शेयर करो सभी बच्चे अपने वाटसअप ग्रूप में हर जगा सेयर करो फटा फट जिनका वीडियो नहीं चल रहा इस दीगे लिंक पर किलिक करें तुरंट चलेगा जिनका वीडियो नहीं चल रहा उनको देखो मैं लिंक भेज़े देता हूँ जो आ गए हैं वो नहीं जाएंगे सिर्फ सेयर करने जाएंगे बस तुरंट आएंगे अब हम एक मिनट और रुकने वाले हैं क्लाश शुरू हो रही टाइम हो चुका है बच्चा क्योंकि दस मिनट लगता है लोगों को नोटिफिकेशन मिलने में कुप दबा के सेयर करो फटाफट कुलबिंदर कौर देखो मैंने लिंक भेज़ दिया है अगर आपका नहीं चल रहा था तो देखो आपका चलेगा आजया चौधरी सिवम चलो बच्चा फिर तुरू किया जाए बच्चे लगभग जुड़ गये हैं पूरा हो गये हैं बाई जो बात चीत करेंगे पहले समझ लें उन्हें बलाक कर देंगे बीना कुछ बोले इतली अगर तुम्हें पढ़ना है तो ठीक है अगर किसी कैसी हो पूजा तुम कैसी हो तो हम लाते ला तुमारे गिजान लोगर इसा किया तो समझ रहे हो ना थोड़ा सा बुरा लग रहा होगा सुनके लेकिन तुम समझ रहे हो चलो तो बच्चे जुड़ गये हैं फिर शुरू करते हैं आज की क्लास गुड इबनिंग इस्टुडेंट्स कैसे हैं आप सभी मैं राज कुमार आप सभी का स्वागत करता हूँ आपके अपने फरिवार पी वी आर श्टड़ी में तो बच्चों कलास 9 की आपकी मैथमेटिक्स की लाइब चल रही थी जिसमें आप लोगों ने अभी तक पांच कलासे पढ़ लिया है और चाटवी कलास आज आप पढ़ेंगे शाटवी कलास में हम पढ़ेंगे एक्सर साइज नंबर एक्सर साइज नंबर कौन सा 1.3 कुश्चन नंबर 7 ठीक है 1.3 का कुश्चन नंबर 7 अगर आपके पास NCRT किताब है तो चाहे आप CBSC बोर्ड के हैं UP बोर्ड है, बिहार बोर्ड, MP बोर्ड राजस्थान बोर्ड, हरियाना बोर्ड, केरल, करनाटक कोई भी आपका बोर्ड है, कहीं से भी आप हो आल इंडिया में, भारत देश में तो सब के लिए ये important है ये आपके किताब में है, आपके सिलेबस में है अगर आपकी कोई राज जी की NCRT बुक है, केंदर की NCRT नहीं है तो आप में ये question होगा लेकिन थोड़ा सा आपका chapter या फिर आपका exercise आगे पीछे हो सकता है लेकिन ये है आपकी किताब में कहीं न कहीं इसलिए समझना है सब को, पढ़ना है सब को बाद में किताब खोजोगे तो मिल जाएगा ये किताब में है, किक है, सुनो concept समझे लो कहरा कि ऐसी तीन संख्याएं लिखिए, जिनके दसमलो परसार अनौसानी अनावर्ती है इनको हम इंगलिस में भी बताएंगे हमें क्या करना है थ्री ऐसे नंबर रिटेन करना है यहाँ पर लिखना है तीन ऐसे नंबर जिनके decimal expansion तसमलो परसार का मतलब होता बच्चों decimal expansion अनावसानी अनावर्ती बड़ी खतरनाक हिंदी है non-terminating and non-repeating हो समझ रहे हो ना जब मैंने सुरू किया था नंबर सिस्टम बताया था बेटा कि terminating number क्या होता है non-terminating decimal expansion क्या होता है बहुत अच्छे से पढ़ाया था तब तो तुमको काजल याद आ रही थी हाँ तो कहां से आएगा चलो देखो समझो मनोच सिंग आरा समझ में न बच्चा तो देखो अगर हम बोलो खतम होता है क्या ना तो खतम होता ना ये रिपीट होता है मैंने बहुत पहले पढ़ाया अगर तुमने पढ़ा होगा तो तुम्हें मालूम है नहीं पढ़ाया तो बगवान जाने ये छटवी कलास है अगर आपने इसके पहले की पांच कलास नहीं देखा है तो आप देखो डिस्क्रेप्शन में आपको लिंक मिल सकती है आप उस पांच कलास को देख लेना एक काम और भी कर सकते हो आप लोग वो क्या है ना चैनल पे प्लेलिस्ट बनी है उसमें भी पिछली पांची कलासे हैं उनको देख लेना तुम साइलेंट हो जाने तुम को तुम फोड के बहाँ देंगे तुमको नहीं मालू हमारे बड़े नालायक लड़के हैं वहर समय फोन करते हैं चलो तो अगर हम underiggles three की बात करें तो इसका क्या होता है थ्री पॉइंट क्या होता भैy one four one something andстрode one four one something five nine ऐसे कुछ उता एक आप लोग कोगए यह क्या है कह से आता है कहा से आता है भैय यह repeat नहीं होता ना atto यह खतम होता यह ऐसी वीमारी ना बहुत बड़ी महामारी एक कोरोना की दादी ना तो रिपीट होगा ना खतम होगा पाई कमान आप सभी जानते हो पाई कमान कितना बोलते हैं अरे यह पाई यह कमान है दादा जो मैंने यहां रखा है 3.14159 यह पाई वाला ही है इसका वाला देखो अभी हम इसको आपको ने दिखा देंगे अभी कहोगे पता नहीं कहां से लिख दे रहें देख लिख रहें है ऐब कन्फ्यूज होगे ना अभी मैं आपको इसको निकाल की दिखाओंगा कैसे आता एदेखो ध्यान दो यह वज अंसु बर्मा ठीक है गूड इबनिंग देखो समझो बच्चों जैसे अगर मैं आपसे पूछ हूँ कि चार कवर्ग मुल क्या होगा तब तो तुम लपाक से बता दोगे कि गुरुजी दुई होगा हाँ अगर मैं तुम से पूछ हूँ कि पचीस कवर्ग मुल क्या होगा तो ललू लाल बता देंगे पांच होगा लेकिन अगर मैं तुम से पूछ हूँ कि भाईया दुई कवर्ग मुल कितना होगा तो तुम लटक जाओगे जुरा आनाम जैसे तब तुम्हारे मुझे राजन वाली जो है वो क्या करेंगे हम क्रिया करेंगे देखो जो बहुत ज्यादा कमेंट कर रहे हैं इधर उधर कर ना उनको हम तुरंत भी बलाक करवा रहे हैं फिर उनका कमेंट नहीं आएगा बेटा इसलिए अगर पढ़ने आयों तो पढ़ लो पणकुमार पढ़ लो, हिंदी-Inglis सब में बता रहे हैं बच्चा पढ़ना है तो पढ़ लो नहीं पढ़ना है तो जाओ कहीं कुछ और करो च्रो समझोगगई तो देखो दो का जो हम यहां पर वर्गमूल निकालते हैं, बच्चों वो कैसे करते हैं, कुछ ऐसे करते हैं, हाँ पर समझो, हमें क्या करना है, दो का क्या करना है, वर्गमूल निकालना है, तो इसको कहा लिखेंगे भाईया, यहां लिखेंगे न, क्या है ये दो, दस हमलों कितने अंक तक निकालना है 10 ने खालतू कुंछ सब्सब्स ढिए जादा नहीं काथ आयाता हूं तो इसमें क्या करेंगे बार बार जीरो जीरो कर के इनके क्या करें य 계ल जोडे बनाते जाते हैं आप यहां पर समझो इनके जोड़े क्या करोगे आप एक स्पेंड करते जाओगे मैं आपको एक प्रकार से इसमें भाग विधी से वर्गमूल भी बता देता हूं आप ध्यान से देखो यह ऐसा मंतर है जिसमें सब कबर हो जाएगा मतलब जो नंबर पूर्डवर्ग है उनका भी आजायेगा कुछ समझो नंबर है । यहां पर दसमलों लगा कि हमें जितने अंक तक निकालना ए देखो एक जोड़ा तो यह बन गया पहले जैसे पांच अंक तक निकालना है तो हम जीरो जीरो के कर्देर मिला के पांच जीरो जोड़ा बनाएंगे यह देखो दो जो तेन जोड़ा हो गया चार जोड़ा हो गया चलो पांच जोड़ा में पांच अंक तक निकालूँ है उभाग विदी से एक वर्गमूल यहां पर हम आपको दिखाएंगे कि अंडर रूट दो कमान जो तुम अभी तक रटे हो नाइन टेंथ में ही बता जाता बेटा कि रूट दो कमान यह 107 होता है संस्थिंग होता है यह में कितनी बार जाएंगे यहाँ ध्यान देना थूदा सा यहाँ एक आपको concept सीखना बच्चा कि अगर हम one बार भाग ले जाएंगे तो हम यहां भी one लिखेंगे उपर भी one लिखेंगे ठीक है यह इसकी खासियत है लेकिन इसके नीचे भी one लिखेंगे और यह पर एक ठी लंबा फ़लाइन खीचेंगे कुसो ना इतने मैं समझ में आ रहा रहा ना बच्चा देखो अब यहां पर भी क्या करेंगे हम one ही लिखेंगे लेकिन one यहां पर कहां से आया यह इसका आपस में गुड़ा होता है यहां पर घटालो बच्चा कितना आ गया one और यह जुड़ता है लेकिन एक बात ध्यान रहे इसको जोड़ने पर जो आएगा यहां चिपकाई की नहीं लिखोगे सटा के इससे थोड़ा दूर लिखोगे मतलब इधर एक गिंती लिखने की जगा बची रहने चाहिए समझ रहे हो कि नहीं सबी देखो अब आगे चलो बच्चों ये तो हो गया अब हमें दसमलों के बाद वाला जोड़ा उतारना है क्योंकि 2 का भाग अब अन में जाएगा नहीं मतलब एक जोड़ा उतारेंगे जीरो वाला न बच्चा थीक है अब ये है 2 ये है 100 अब अगर हम तुम से पूँचे कि बच्चा 2 से 100 में भाग कितनी बार जाएगा अब बताता कि उन्हें इतना देर फे कमेंट किया जारा सब्सक्राइब करो सब्सक्राइब करो लिख रहा है आर एक्स गेमिंग बेटा तुम्हारी जिंदगी बिना एक गेम बन जाएगी और तुमको लोग खेलेंगे इसे सब्सक्राइब करने वाले पढ़ लो चलो देखो में जी के में लाइब करो लाइब करो लाइब करो यह सेटिंग करें बस इनकी जिंदगी उसी में है उतने में ही जिंदगी है इनको सब मालूम है जिंदगी में अफली मजा क्या है बढ़ाई-बढ़ाई-इस कोई मतलब नहीं समझो इदर तो बच्चा क्या किया मैंने दसमलो के बाद का एक जोड़ा यहां उतारा तो उपर क्या किया दसमलो भी बढ़ाया ठीक है उपर दसमलों भी बढ़ाया नीचे क्या किया एक जोड़ा उतारा अब कुछ बच्चे बोलने 50 आएगा वो तो ठीक है जब सीधा सीधा भाग करते तो 50 आता अब यहां देखो अगर हम एक बार भाग ले जाएंगे बच्चा तो यह कईस आएगा यह भाग कुछ लो एक बार ले जाने का मतलब है बच्चा यह कईस आएगा दूई बार ले जाने का मतलब क्या पता है देखो बच्चा अगर दूई बार ले जाएंगे तो यह इसे बनेगा अगर तीन बार ले जाएंगे तो तीन बार ले जाने का मतलब है यह इसे बनेगा तो बच्चा जाएगा कितनी बार जाएगा चार बार जाएगा लल लू समझ लो प्यार से यह भाग विद्री से और गमूल इसमें तुम्हें पढ़ा रही कि only the command 0.414 यह तुम्हें मिलता कहांसे आता कहांसे मैं वह निकाल रहा हूं ठीक है समझ लो देखो इस तारह से अगर हम बात करें तो अनुभोक्त आधार नहों यह उस्पर बार जाएगा इतनी बार जाएगा चार बार सिमम कू सँवा हाह बहुत अच्छे बाई सीवं चीतनी नहीं पूं नहीं टूरा जाएगा यह नहीं कहीं सटा है दो दिवाल में जगर अने देना चार चार आठ और यह दूई तो बच्चा अगर यह चार बार गया तो ऊपर खोपड़िया पर भी चार लिखना है क्योंकि वही तो आपूट निकाल रहा ना वही तो काम का होगा ना हमारे बाद में आगे समझो कलास को पूरा देखो अगर गड़ित पढ़ना है तो बच्चा जाना नहीं छोड़के यहां पर कोई नहीं दमेली दुलान नहीं आई गया जहां के लिए चल दिए पढ़ रहे ह हमारे 00 के कईयो जोडे बचे हैं ना के यह जोडा देखो यह एक जोडा मैंने उतार लिया था इसमें भागक कोई बताया निवां सत्यम कुमार बताओ भई कितनी बार जाएगा यह देनु कितनी बार जाएगा बताओ एस्टडी मोटिबेशन इसलिए तो मैंने 15 सीकेंड होल्ड किया ना कि तुम लोग सेटिंग ना कर पाओ 15 सीकेंड में बीच में कई लोग के और कमेंट आजाएंगे तुम लोग काये गई कितनी बार जाएगा वन बार ठीक है देखो बच्चा अगर हम दो बार ले जाएगा तो क्या होता सोचो अगर हम दो बार ले जाते तो यह दो ऐसे बनता जाताम, घर बच्चा बढ़ी हो जाता यहाँ सोटमा बड़ा नर्थ हो जाता यहनिं तुई बार नी जाएगा तो दाल गले गिनी गड़बड़ा जाएगी तो वन बार जाएगा ये तो 281 आएगा उपर वन जाएगा तो तुम्हें इतना तो समझ में आ गया कि 1.41 ये कैसे आता इसमें न अब इसको घटा लो और बगल में जो जगा है वहाँ पे करें क्या देखो यार अब तो इसमें जगा ही नहीं है थोड़ा मुझे जगा करनी पड़ेगी सकेते में समधियान करना पड़ेगा मैं नीचे दिखाऊँगा चाहे तो मेरा कुछ अलगए चीज़ देख लो यहाँ पे जो सिक्रेट चीज़ें लेकिन मुझे दिखाना पड़ेगा यह सवाला चलो देखो खटा दिया अब समझो इंको घटाओ इंको जोडो यह एक-एक-दो हो जायेगा थोड़ा छोटा लिखूंगा आप समझना यह आट हो जायेगा यह दो हो जायेगा बच्चा इनको घटालो कितना आएगा भया तंकर राज बताओ कितना आएगा देखो इनको घटालो यह 9 आएगा दस में से गया 9 यह 9-9 में से 8 गया एक यह इसमें सुधार गया था यह ओ गया 19 119 आएगा ना विव बहुत अच्छे बाई चिराग बेरी गुड तो बच्चा नीचे आपको थोड़ा कम दिखरा होगा मैं थोड़ा कैमरा नीचे करके इसको आपको पूरा क्लियर करवा दूंगा आप मुझे बताओ यह कितना बार जाएगा भाई है कर भाई नीचे तक देख लो तुम चलो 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 सेटिंग कर दिया मैंने देख लो तुम चलो कि अब देखो यहां पर समझो कि देखो भाई यह जो आपका 119 आ गया ना यह 221 आया है अब इसमें भाग तो सीधा तो हम एक काम करेंगे, वो क्या है, एक काम करेंगे, उपर का देखो, मैंने एक जोड़ा उतारा था, यहां पे, एक यहां पे, दो जोड़ा मैंने उतार लिया है, तो जो जो मैंने उतार लिया, उसको चिन्धित कर देंगे, यह मैंने उतार लिया, यह उतार लिया, अब हम उ उतारता वो जोड़ा तब क्या होता ना उतारता तो क्या होता अगर वन टाइम ले जाता न तो 2831 हो जाता इतना हो जाता अब कितनी बार जाएगा सोच उजरा कि इसको थोड़ा पास में लिख लो का है इनके बीच में इतनी दूरी रहें, चलो, कोई बताएगा, YouTube युवस चार बता रहे है, राहू लिया दो, चार बता रहे है, और कोई, ठीक है बच्चों, देखो, चार बार जाएगा, अब मैं नहीं बताऊँगा क्यों जाएगा, क्योंकि मैं कई बार बता दिया, तुम सुन गटा लो इसको तो और अब बताओ 10 में से 6 गया 4, 9 में से 9 गया 0, 8 में से 2 गया 6, बस हो गया 604 आया, बच्चा इनको जोड़ लो 4-4-8, पुड़ा इदर जगा छोड़के लिखेंगे, और ये 2, ये 8, और ये 2, इतने में किसी को कोई दिक्कत नहीं न बच्चा, तो भईया जो मैं 4 बार ले गया था, ये 4 उपर भी तो लिखा जाएगा, देखो तुम्हें कुछ समझ हो मज में आ रहा कि नहीं, ये बेटा अंडर रूट दो कमान निकाल रहा हूं, मैं कैसे होता दसमलो में, ये इतनी जो यहां पर जाई हो रही हो रही ना, इस लिए हो रही, भी तब चल्ट दो कमान 1.414, या चल्ट किताहीं आता, कैसे है, इसい में से जन में लेता है वो, याद कर लो, यहां से मतलब समझ लो, है, वहने बाहर था, और ले जाएं कि नहीं, तसमलो के बाद मैं उपर से एक जोड़ा और उताल लो अब बताओ ये कितनी बार जाएगा कोई सोच के बताए मुझे कितनी बार जाएगा भई राहुल पांडे बताओ कितनी बार जाएगा विजय मिस्रा अच्छा देखो ये कितना है 60,400 और ये कितना है 2,828 तो भाईया ये 2,828 है मतलब 28,28 है अगर हम वन बार ले जाएगे तो 28,281 आएगा एक बार ले जाने पर 28,281 आएगा ना एक बार ले जाने का मतलब ऐसा structure बनेगा लेकिन ये 28,000 के लगभग आएगा वो 60,000 है तो फिर क्यूंना हम 2 बार ट्राई करें क्यूंना 2 बार ट्राई करें क्योंकि वन टाईम में बहुत कमा रहा है तो दो बार अगर हम ले जाएगे देखो बच्चा देखो बच्चा दूई बार ले जाने पर ये 56,564 हारा है मतलब सही setting हो रही है तो यह बार जाएगा तो तुई बार जाएगा अपन हजार पांच सो चाउसा ठाएगा बच्चा यहां पर तुम दूरी लिखोगे यहां पर दूरी लिखोगे नीचे बहुत ओबर हो रहा है ना कि यहां से एक बात आपको और समझ में आई होगी कि अभी इनको घटाओगे फिर कुछ आएगा फिर कुछ आएगा मतलब यह कभी खतम नहीं होने वाला है जैसे हम लोगों की पीड़ियां चली आई ना कि सरकारी नौकरी चाहिए बस सबको नो कर बनाया पूरे देश के लोगों को मंन में आए किने नोकरी चाहिए अभ लोगों के दिमाख में वहीं बैठी आज भी सरकारी नोकरी चाहिए नपने लोग लड़की की साधी देखेंगे सरकारी नोकरी वाला हो चाहे वो गोबरे भरता हो मतलब किसी सरकारी आफिस में लेकिन प्राइबिट में लाखों का काम करता हूं उससे नहीं मतलब किस्मान स्रिता को बदलिए चेंज करिए कुछ भी करिए सरकार को गाली मत दीचिए हम विरोधी हैं लेकिन अपना कुछ करिए हमारा यह मानना है समझ रहो ना यह उत्तर हो गया आपका ये क्या हो गया आपका उत्तर हो गया क्योंकि ॏ आने वाला है मतलब खतम होने वाला है नहीं यह अभी ऐसे आता जायेगा आता जाये आता जायेगा कभी खतम नहींता है कि बच्चा इसक fit इस लीचिए टाट डाट-डाट कर दिए थे मतलब यहां पर तुम्हें चीज देखो क्या कोई गिंती वार भार रिपीट हो रही है को बोलो हा यहां नहीं च EPA कोई गिन्टी यहां पर बार बार repeat हो रही है कोई नहीं दिख रही न, मतलब देखो फोर आया है, लेकिन बीच में ववान आया है फिर 4 आया, फिर 2 आया, फिर कुछ और आयगा फिर कुछ और आयगा, मतलब repeat नहीं हो रहा है क्या इसमें कोई उमीद है कि कभी खतम होके zero हो जायेगा नाई कभी नहीं होगा क्योंकि उपर से तो हम zero बार बार उतारी सकते हैं नीचे कभी zero नहीं होगा यहां से हमें यह सीक मिलती है यह नंबर कैसे हैं जिनके दसमलो परसार अनोसानी अनावर्ती हो उसमें से यह नंबर अंडरूर दो बहुत ही सही ह जिसके कहते हैं नान रिपीटिंग है नान टर्मिनेटिंग हो समझ में आया ना बच्चा तो आज मैंने तुम्हें बताया कि किस तरह से अंडरूट दो कमान निकलता है तब को समझ में आया जल्दी से इस कलास को तुरंद लाइक करो फिर देर ना करो ऐसे मज़ा नहीं जल्दी करो भाई तुरंद फटा फट लाइक करो जल्दी से सभी साथी सेसन को तुरंद लाइक करिए उसके बाद फिर हम आगे बढ़ें बहुत जल्दी करिए जल्द बढ़े। बहुत अच्छे एको भी बच्चे जो नहीं क्मिंट कर पा रहे हूँ वो सब्सक्राइक नहीं कुर ऐसी कि कौन सा जानुमर बेज रहे हो तो मिक्षा कुमारी हाथ देखें भी उप जलो ठीक है तो बच्चा इनको हम मिटाएंगे अब स्क्रीन साट ले लो फट से जल्दी से आपके पास दस सिकेंड का टाइम है स्क्रीन साट निकाल लो मैं इसको मिटाऊंगा जल्दी कर आपके लिए भी गोके रेडी करके चलो अब एक बात बताओ क्या इसी तरह से आप तीन का निकाल लोगे कि नहीं अंडरूर तीन कमान निकाल लोगे इस तरह से 3 3 थेidents, 5 निकालों गेन ना, पाई का निकालों सब्हें कि नहीं, नहीं सभी बोलो, हार या नहीं या सईननो, सभी बच्चे बोलो अरबिंद, निकालों गेन बलो भब राज, सुरेंदसिंग, तुरेलेष राज, नूब नूब नाम है इनका यन डबलू नहीं है दादा यन डबलो भी नूर लिख लेती तुम तब भी अच्छा लगता इतिहासिक नाम है अब नूब लगा लिया ऐसे से नाम भी आ रहे हैं नहीं ब्रांड के कोई पंकज रखता है तो उसका बैया रंकज रख लेता है मतलब जिसक निचे कुछ ठाई नहीं जहां तक दिखरा था वहीं तक था जहां तक दिखरा था वहीं तक था उसके नीचे कुछ नहीं तो आप लोग अब मुझे पता है कि इम्डरूर्ट्रीimens का भी इसी तरह से निकाल लोगे तो पत्चों ये आपका जो क्वेश्चन है ना एक्सरसाइज 1.3 का कुईश्चन नमबर का उन सथा भाई खतम होता है पचमा कल मैंने बताया था कुछ लोग कन्फ्यूज थे तो मैं फिर से बताऊं क्या सिर्फ भाग करना है बस बहुत लंबा सा भाग जाता है कर लोगे न सभी कल मैंने लगाया था इस बटा 17 अपही देखो यहां पर ज्यादा इस पर सो है नहीं और यह बहुत लंबी भाग जाती है 16-17 गिंती में जाती यह 1617 में जाती है तो बहुत बड़ा हो जाता बोड में आता नहीं है कर लोगे ना इसको भाग करना है भाग करके लिख देना सोला अंक तक जाएगा बस सोला सतरा अंक तक जाएगा बबुवन पुज्वल बनवारी आर्ट मैंने आपका चैनल आज ही जॉइन किया है पहले की कलास देखने के बाद लाइब कलास देख पाऊंगा हाँ बबुवन जी बिल्कुल देख पाऊंगे बच्चा क्या नाम है तुम्हारा आर्ट अजीब टाइब का नाम है बई जाओ चलो ठीक है बनवारी चैनल की प्लेलिस्ट में है जो पहले 5 कलास वी उससे देख लेना तो इसको मैं छोटा करता हूं उपर करता हूं उसके आच्छे कौपी किताब लिये हो की नहीं देकर किताब लेकी पढ़र करो खाली हाथ तमासा नहीं देखा करो जलो तो यह अब काउनसा बताएं साथ नंबर हो गया आठ नंबर कर लोगे की नहीं कौन सा नंबर कराऊं कुश्चन इक्सरसाइज 1.3 इक्सरसाइज 1.3 कौन सा नंबर कराऊं बताओ साथ नंबर होगे आठ कर लोगे देखो यार कुश्चन मिठाना पड़ता है यहां पर और बहुत सारी चीज़ें करनी पड़ती है तो थोड़ा टाइम आपको मनेज करना पड़ेगा क्योंकि आफ लाइन कलासे पढ़ रहे हो लाइब इसमें जो मज़ा है न वो ऐसे मज़ा कहा है देखो बच्चा आठवा में कह रहा है कि परमिय संखाओं पांच बटा साथ और नो बटा ग्यारा के बीच कि तीन अलग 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 परमिय संख्याओं लिखिए अलग अलग तीन परमिय संख्याओं पूछ रहा है किसके किसके देखो कुष्टन देखो यहां पर समझो कुष्टन समझो भया कुष्टन नमबर अठवा पांच बटा साथ और नो बटा ग्यारा पांच बटा साथ और नो बटा ग्यारा इनके बीच की तीन पर्मिय संख्या है पूछ रहा है अलग-अलग तीन पर्मिय संख्या है पांच बटा साथ है इसको तुम भाग करो पहले मुझे बताओ कितना आएगा स्याम सुन्दर सिंह भाग करके देखो बच्चा तो इसको भाग करोगे तो इतना लग-बग आएगा जो की बार बार रीपीट होगा अब भाग करके देखो 5 में साथ से अब तुम भाग करना जानते हो इतने बड़े लल्लू लाल नहीं हो कि मैं तुमको यह भी बता हुआ पांच में साथ का भाग कैसे करते हैं तुम करके देख लो कितना लगबाग आएगा ना प्रिया पटेल आरा समझ में अरुन मिस्रा चलो फटा पट लिखे जाओ भाई देखो क्वाल्टी बिल्कुल एचिटी में दिख रहा है ना चलो और यह जो छोटके लल्लू हैं यह कितना आएंगे भाईया 0.81 लगबाग आएंगे इनके उपर बार सबके चुर्की में बार जम गया है बड़े हो गए सब कह रहा है कि इन दोनों के बीच में कोई तीन पर्मिय संख्या है लिखिए कितना लिखना है तीन पर्मिय संख्या लिखना है तो बच्चा अगर तुम एक चीज देखो यहां पर ध्यान से वह का है देखो तो अगर हम इसमें इनके सारे नंबर छोड़ने किनारे वाले तो यह हमें मिलता है जीरो पॉइंट सेवाइन बोलो मिलता है कि नहीं इस बड़न पॉइंट तो की निखील है अरो य мех 1 मिलता है की बाद क्या है फॉर है टो है ये ऐ Glenn है मानलों कि हम इसे पूरा नहीं लिखते हैं यह क्या है एट वन से अगर वैसे देखें तो 71 पैसा है यह 81 पैसा है मोटा मोटा तो पहिया हो अगर हम इसके नीचे बात करें तो 0.71 के बाद 2 भी तो होगा हां 42 डाट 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 जो भी 0.7342 डाट डाट 0.7442 डाट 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 और ऐसे करके जब यह आगे बढ़ता जाएगा एक एक बढ़ता जाएगा बढ़ता जाएगा बढ़ता जाएगा तो बच्चा नीचे जब बढ़ोगे नीचे बढ़ते आओगे तो एक समय आएगा जब 0.81 और यह 42 डाट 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 आएगा कि नहीं कि तभी बोलो आएगा कि नहीं कि बोलो यास कि दुरुगा कि इकम खतिक तुम्हारा नाम बड़ा कठीन है मैं नहीं ले सकता हूं वाफी चाहता हूं मिं णकूल आएका ना तो कि है रहा था उन दोनों के बीच में इन दोनों के बीच में तीन अलग-अलग परमिय संख्याएं लिखिए है इन रेफनल नंबर होता है तो अराम से कर लेते हँ तो बच्चा तीन अलग अलग इसको लिख तो तीन यह लोग हो गया चलो यह तीन अलाग अलाग इसकी कोई गारंटी ने लेता हूं किनी भी दो पर्मिय संख्याओं के बीच में अनंत पर्मिय संख्याओं होती इसकी गारंटी है यानि दो रेफनल नंबर की बीच में इनफाइनाइट रेफनल नंबर होते हैं कितने होते हैं इनफाइनाइट होते हैं अनंत होते हैं सब को समझ में आ रहा है ना हिमानसु जी आ रहा है समझ में राजेस राजू इर्फान साकेत मनोच सब को समझ में आ रहा ना बच्चा आ रहा ना बाबू चलो लिख लो तो यह आपका question number 8 हो गया exercise 1.3 question number 9 देखो exercise 1.3 का question number 9 देखो जो सिर्फ comment के पीछे पढ़े हैं बच्चा हम comment नहीं पढ़ेंगे इस बात को तुम अपने दिमाग में बसा लो क्योंकि अगर तुम्हें पढ़ना है तो comment से कोई मतलब नहीं होना चाहिए नहीं पढ़ना है तो जाओ भाड में समझ गए ना बही मोटा मोटा हमारा यह जबाव है अगर पढ़ना है तो कापी किताब ले करके साम को सात बजे हमारे साथ like जुडो सबसे पहले कलास को like करो और दोस्तों में share करो आपके घर में जितना mobile phone है computer laptop जिसमें जिसमें भी चल सकता है सब में वीडियो को चला दो और चला करके आवाज धीमा कर दो सब में और एक में जिसमें तुम पढ़ सको उसमें बै किताब लिए हो ना सभी अच्छा एक नया कमेंट करके बताओ जो बच्चे किताब लिए हैं वो पी लिखे कमेंट करें पी मतलब परजेंट बुक और जो नहीं लिए ना वह यह जो जो बुक लिए हैं पी लिखे पी फार पायरेट जो नहीं लिए एफार एपल कितने लोग बुक लिए हो मैं हर दिन पूछता हूं हमारी कोशिस है तुम हरे कोई किताब लेखे आओ एली किताब लेखे आओ बिना किताब के नहीं देखो कि विश्चन नमबर 9 जिनके किताब नहीं है वह इसे चाटा गटा इसे देखेंगे उनको कुछ समझ में नहीं आएगा जिनके पास किताब है उनके तो समझ में हरा होगा इसका मतलब मेरी आवाज सुन पा रहे हो अनुराधा ठीक है कमेंट आ रहा है कृष्णा मिस लवर अर्पित यादो अनुप मिसरा पुस्पा राहूल सभी बहुत अच्छे बच्चे हमारे इतने सुन्दर बच्चे हमारे है इतने अच्छे ना कि पढ़ें भाले ना लेकिन चर्टिंग जरूर करेंगे चलो तो नाइन नंबर कुश्चन में कहरा बच्चों बताईए कि निमनेलिखित परमिये संख्याओं में से कौन-कौन संख्याओं सदयों परमिये और कौन-कौन संख्याओं आ परमिये हैं नाइन नमबर question एक बार फिर से पढ़ो exercise 1.3 exercise 1.3 रक्षा 9 के NCRT गड़ित question नमबर 9 एक बार फिर से पढ़ो कह रहां बताईए कि निम्न लिखित संख्याओं में से कौन-कौन संख्याओं परमिये means रेफनल हैं और कौन-कौन संख्याओं इरेफनल हैं पहला option है बच्चा इसको तुम सभी बताओगे जो ना बताएगा उसको पटक-पटक मारेंगे आज इतना जान लो क्योंकि तुम लोगों को मैं इतना पढ़ाया हूं न इतना अगर किसी बरधा को पढ़ाता बहल बुद्धि को वह भी गड़ित सीख जाता चलो बताओ अंडरूट 3 यह रेफनल है कि इरेफनल है जो जो कह रहे है रेफनल है वह आर लिखके कमेंट करें और जो जो कह रहे हैं कि यह रेफनल है वह आई लिखें चलो जल्दी बताओ पी आई पी एफ एफ भाईया बाबू नंबर चलदा ना स्क्रीन पे नोट कर लो संपर कर ले ना बता दिया जाएगा जो भी कहना चाहते हो देखो बच्चा यह अंडर रूट 23 है न यह 23 बड़ा खतरनाक नंबर है इसकी किसी के साथ सेटिंग नहीं होती है यह क्या है एक प्राइम नंबर है न एक अभाज्य संख्या है इसका कोई भी मतलब अपना और एक ऑन जो शारवजनी परधान है बागी इन दोनों को छोड़के इसकी किसी से सेटिंग नहीं होती है इसका क्या है मतलब इसका कोई और गुड़नखंड नहीं है ऐसा मानो गड़ित की भासा में अब मैं सेटिंग का मतलब वो बता रहा हूं यानि इसकी म sì, वो क्या होती है अब आफाजिय संख्या हैि यह नहीं है नहीं है कि जल्दी जल्दी करो भी सब्जी लाने भी जाना है अभी लोग बनाएंगे तो लोग को लाकि कुछ चीज देना पड़ेगा तभी तो मिलेगा खाने माने कुछ नहीं मिलने वाला है चलो जल्दे खतम करते हैं अगला अगला बताओ अंडरूट दूइसो पचीज यह रेफनल है कि एरेफनल है बच्चा तुमको मैं कियासी होता है व!] किसी को वर्ग होता है वह बधना खिश का वर्ग है बहुत अच्छ chemistry बच्चे बेरी गुट अन्मोल संकेत कुमार ठीक है बच्चा बहुत अच्छे तो दोसौबotype चीज किसका वर्ग है बजी कोई बता रहा है भ्यद्रद बता तूरंट बता देर ना करो 15 का है न 15 15 में 225 तो ललू लाल अगर 15 का है तो 15 तो रिफनल नंबर है क्योंकि इसको ऐसे लिख सकते हो जो की इकल क्या है ये ये परमिये है क्या है ये परमिये है को नो 25 बता रहा है अरे गधे अगर ये 15 का होगा तो 15 का 15 में गुड़ा करने पर आ जाएगा ना चलो देखो 15 पच्चे अब कर दो मुझे तो गुरुजी पहाड़ा वो नहीं आता है पाड़ा नहीं आता ना तो तुम्हें मैं क्या बताऊं पाड़ा तो याद कर लो पंद्रा पच्चे पचात्तर हांसी लाया साथ और पंद्रा एकम पंद्रा पंद्रा कितने का है पंद्रा का है तो बच्चों इस तरह से अगर ये पंद्रा आ गया इसका वर्गमूलत यह क्या है परमीय है रिपनल है लेकिन कुछ लोग सोच रहे होंगे गुरुजी यह करत तु पंद्रा निकाल दिया ठेके का है नहीं निकाला इसे का दुस्मनी रही का कोई भी वर्गमूल पूर्व संख्या नहीं मिलती समझ रहे हो ना रभी किसन जूट कौन बोल रहा है तुम पढ़ाई करने नहीं आया तुम तो अपने जिन्दगी से जूट बोल रहे हो दूसरे कि तो बात छोड़ दो चलो बच्चा अगला बताओ से दो पॉइंटेनस साथनौ च्छा यह रेफ़नल है कि छोटावचन चल्बता चल दी बता 重ता यह रेफनल लगज नकी डी अगर आतुम नोख करोगे ओ तो मियन्मेंटिक्स बहुत आसान है जो बच्चे गड़ित में कमजोर हैं वो PBR study app download करके zero level से पढ़ सकते हैं उनका सब कुछ clear हो जाएगा और जो कमजोर नहीं है थोड़ा ताकतवर हैं ताकतवर मतलब यह नहीं कि तुम मोटे हटे तगड़े हो तो तुमको मैथ आएगी अरे जो पढ़ेगा दिमाग का परियो सकते हो वो तुम्हारा सवभाग्य होगा जब अलग टाइम पर देखोंगे देखो यह क्या है रेफनल है कि ए रेफनल है बच्चा यहां पर तुम्हें एक चीज देखना है कि लाश्ट में तुम्हें का देखना है लाश्ट में यह ऐसे नहीं होना चाहिए जीरो जाएगा रेफनल हो जाया गया यह लेकिन इसका देखोंगे लिमिट है इसके आगे कुछ नहीं है बचा बचा तो यह इतना नहीं जाएगा एक दो तीन चार चार चार्थी है तो चार अंक पर दसमलो लगा तो नीचे बाद चार्थी जीरो बढ़ाओगे ना क्यों समझ में आया ना तो यह क्या है एक रिफनल नंबर है यह पर्मिय संख्याय बोलोगे क्या यह पर्मिय लेकिन इसमें का जो अगला है वो अपर्मिय है चौथा और पाच्वा दोनों आपर्मिय है अगर इसके आगे डाट डाट लगे तो क्या होगा तो वह अपर्मिय होगा ठीक है बेटा कुस वाहा तुम पढ़ लो तो अच्छी बात है नहीं तुम्हारे नाम जैसा है ना वैसे तुम्हारा करम भी हो जाएगा फिर क्या करोगे आगे तो बच्चों आपक एक नया चैप्टर होगा वन पॉइंट फूर कल पढ़ेंगे वन पॉइंट फूर अभ्यास कल पढ़ेंगे इसको नेक्स्ट डे कक्षा नो की अंसी आडिटी मैट्स की लाइब आप देख रहें बिल्कुल फ्री जितने भी नए चात्र आये हैं चैनल को तुरंट सब्सक् पुइसे तक एक बात और बता दें जो भी छातर कलास की लिंक पाना चाहते हैं वह पीवी आरे स्टडी का टेली गराम चैनल जवाइंट कर ले मतलब जैसे तुम वाट्सअप चलाते हो ना बच्चा वट्सप की तरह ही टेली गराम है वाट्सप की तरह क्या है टेली गराम एक application है अगर नहीं रखे हो तो डाउनलोड कर लो Google Play Store से जैसे ही इसे तुम डाउनलोड करोगे अपनी फोन में न WhatsApp की तरह अपना account बनाओगे जब सब बन जाएगा तो उस पर PVR Study लिखके सर्च करना जैसे ही सर्च करोगे तुम्हें PVR Study चैनल मिल जाएगा और जोइन कर लेना टेली गराम में पीछे की सारी कला से भेजी गई है video file note सारी कला सारी सूचना आपको टेली गराम चैनल पर दी जाती है घ़िए तो सबी चाथ्री टेली गराम में जरूर जोइन कर लो हां ठीक ना भाईया